तेईस सितंबर को नागपुर के जामठा क्रिकेट स्टेडियम में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी मुकाबला शेड्यूल है। दोनों देशों के बीच खेली जाने वाली सीरीज का दूसरा मैच नागपुर में होगा। इस मैच को लेकर विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन ने तैयारियां भी शुरू कर दी है। मैच के लिए टिकट की बिक्री 15 सितंबर से ऑनलाइन और ऑफलाइन शुरू के होने की जानकारी वीसीए के सूत्रों ने दी है। मैच को लेकर शुरू तैयारियों के बीच वीसीए ने मैच का इंश्योरेंस कराए जाने का प्रयास भी शुरू कर दिया है। वीसीए के द्वारा पांच बड़ी इंश्योरेंस कंपनियों को प्रपोजल भेजा गया है। इस अंतर्राष्ट्रीय मैच के लिए वीसीए ने पाँच करोड़ रुपए का कवर मांगा है। हालांकि किसी भी कंपनी ने अब तक इस प्रपोजल को सहमति नहीं दर्शाई है। मौजूदा समय में लगभग हर मैच का इंश्योरेंस लोकल क्रिकेट बोर्ड द्वारा किए करवाया जाता है। इसके पीछे का मकसद मैच रद्द होने की सूरत में नुकसान का खामियाजा बोर्ड को न भुगतना पड़े और टिकट खरीदने वाले दर्शकों को भी उनके पैसे वापस मिल जाए। नागपुर में इन दिनों कभी भी बारिश हो रही है और मैच के रद्द होने का प्रमुख कारण अचानक होने वाली बारिश ही होती है। वीसीए की ओर से इंश्योरेंस के आए प्रपोजल के बाद नेशनल इंश्योरेंस कंपनी ने स्थानीय मौसम विभाग को पत्र लिखकर 22, 23 और 24 सितंबर का मौसम विभाग का अनुमान मांगा है। ये पत्र 25 अगस्त को लिखा गया था, जिसका जवाब देते हुए मौसम विभाग ने मैच के एक हफ्ते पहले फोरकास्ट दिए जाने की जानकारी इंश्योरेंस कंपनी को दी है।